मंत्री जी भागिए मत, फेस करिए, यह छोटा मामला नहीं है, बड़ा मामला है। ऐसे आपने कैसे कह दिया कि हमारा भाई है, भाई होना ही अपराध हो गया? संयुक्त परिवार है, आप सामान्य व्यक्ति नहीं है। और आपके भाई को ईडब्ल्यूएस यानी जो गरीबों को आरक्षण मिलता है, उससे आपके भाई को असिस्टेंट प्रोफेसर बना दिया गया। आपका भाई दूसरे नंबर पर था, लेकिन उस कोटे का लाभ मिलने से वह एक नंबर पर हो गया। लेकिन भैया सवाल उठाएगा कौन? योगी सरकार का मिनिस्टर गरीब है, कहा है हमारी आमदनी से भाई की आमदनी का आकलन करना ठीक नहीं है, इसकी जांच करा लें लोग। यह है भैया सिद्धार्थ नगर के इटवा विधानसभा वाले विधायक, जो वर्तमान में बेसिक शिक्षा मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं, डॉक्टर सतीश द्विवेदी। इनके भाई हैं, भाई को डॉक्टर अरुण हैं, मनोविज्ञान में असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए हैं सिद्धार्थ विश्वविद्यालय सिद्धार्थ नगर में। बवाल मचा है और लोग अपने अपने ढंग से इसकी व्याख्या कर रहे हैं। मंत्री ने पल्ला झाड़ दिया, कहा हमारे आय से भाई के आय का आकलन करना ठीक नहीं है, संयुक्त परिवार है। अयोध्या प्रसाद द्विवेदी जी के लड़के हैं और यह मंत्री जी के छोटे भाई हैं। मंत्री जी ने बड़े आराम से कह दिया। योगी जी अभी चुप हैं इस मामले को लेकर के। तो दोस्तों यह पूरा मामला क्या है, बवाल कल परसों से मचा हुआ है और कुलपति महोदय, कुलपति कुलाधिप कुलाधिपति के यहाँ यह मामला गया है। कुलाधिपति यानी महामहिम श्री राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के यहाँ नूतन ठाकुर से लेकर के कई लोगों ने भेजा है। और वह क्या करती हैं, जो करेगी वह पता है, क्योंकि इन लोगों के लिए कोई नियम कानून नहीं है। नियम कानून तो हमारे लिए है, आपके लिए है। अगर आप कुछ उल जलूल करते हैं, आपको मुर्गा बना दिया जाएगा, बैठा दिया जाएगा, मेढक चाल दौड़ाया जाएगा और आपको हवालात में बंद कर दिया जाएगा, पीट दिया जाएगा, शर्ट निकलवा दिया जाएगा। यह सब सारे नियम कानून आपके लिए हैं, इनके लिए कोई नियम कानून नहीं है। तो योगी जी भी चुप हैं और पूरा मंत्रिमंडल खामोश है। मंत्री ने फेस किया, कहा भाई होना अपराध है क्या? अपराध होना तो नहीं है भाई, बात सही है। अगर भाई है और संपूर्ण पात्रता का धारक है तो यह कहना ठीक नहीं है कि यह तो उनका भाई है और उनके परिवार का है, उनका लड़का है। अगर योग्यता है तो उसका लाभ उसको मिलना चाहिए। लेकिन माननीय मंत्री जी, परिवार तो आपका संयुक्त है। और अगर भारत निर्वाचन आयोग की वेबसाइट पर जाकर के आपका देखा जाए तो यद्यपि सभी कम अपनी आय का स्रोत कम दिखाते हैं, लेकिन आप उसमें से भी नहीं हैं।
और गरीब को टिकट कोई देगा भी नहीं, कोई दल नहीं, एक दो लोगों को दिखाने के लिए दिया जा सकता है। जैसा कि पश्चिम बंगाल में हमने बताया कि 50 परसेंट लोग कैसे हैं और सबसे अमीरों को टिकट दिया गया है। और 50 परसेंट के लगभग लोग एट अप ट्वेल्व डाउन हैं अथवा ग्रेजुएशन स्तर से कम है, मतलब आठवीं पास हैं, पांचवीं पास हैं, कुछ कुछ अंगूठा अंगूठा तो नहीं लगाते होंगे, हस्ताक्षर करना सीख लिया है। ऐसे लोगों को सब ने टिकट दिया है। कोई उसमें से आ, किसी का मूल्यांकन कम करना और अधिक करना ठीक नहीं है। तो यह है सतीश द्विवेदी, डॉक्टर सतीश द्विवेदी, और इनके भाई हैं डॉक्टर अरुण द्विवेदी। अरुण द्विवेदी इसके पहले आ, एक जगह असिस्टेंट प्रोफेसर थे और वहाँ से उन्होंने नौकरी छोड़ करके यहाँ आकर के ज्वाइन कर लिए। यह है बनस वनस्थली विद्यापीठ राजस्थान, असिस्टेंट प्रोफेसर थे। अब इसमें कहा गया है कि भैया आठ लाख से वार्षिक आय जिनकी कम रहेगी और जो मानक बताए गए हैं, तो उस मानक में डीएम ने भी कहा है कि उस मानक में यह असिस्टेंट प्रोफेसर साहब ठीक बैठते हैं। कुलपति जिनका कार्यकाल 20 मई को खत्म हो गया था, कार्यकाल बढ़ाया गया, उनको अगले कुलपति की नियुक्ति होने तक सुरेंद्र दुबे साहब, प्रोफेसर सुरेंद्र दुबे साहब जो कुलपति हैं सिद्धार्थ विश्वविद्यालय के, यह काम देखते रहेंगे। काम देख दिया उन्होंने, बना दिया, अवसर मिला तो उन्होंने लाभ दे दिया माननीय मंत्री जी को। अगर कुलपति और इनके दोनों लोगों के फोन का कॉल डिटेल्स खंगाला जाए तो सब पर्दा उठ जाएगा, लेकिन इसकी जांच कराएगा कौन? माननीय मंत्री जी के तीन चार फोन होंगे, उससे जांच करा ली जाए और कुलपति महोदय के फोन की जांच करा ली जाए, सब पर्दा खुल जाएगा। तो यह स्थिति है साहब। और मंत्री जी यही वह मंत्री हैं जिन्होंने सोलह सौ इक्कीस शिक्षकों की मौत का मामला कोरोना संक्रमण की वजह से शिक्षक संघ और तमाम संगठनों ने बताया। मुझे इसका स्पष्ट मूल्यांकन नहीं है, लेकिन गाजीपुर में भी बहुत मरे हैं, कुछ तो मेरी जानकारी में है। तो अब इनका कहना है कि तीन मरे थे साहब, हम तीन को मृतक आश्रित के तहत नौकरी देंगे, जो अनुतोष है वह देंगे, क्षतिपूर्ति देंगे, यह सब हम करेंगे, लेकिन तीन है, पूरे प्रदेश में केवल तीन मरे हैं। सर्वाधिक शिक्षक मरे हैं, उसके बाद पुलिस और राजस्व अन्य विभागों में लोग होंगे, लेकिन शिक्षक सबसे ज़्यादा इनको काम दिया गया चुनाव में। चुनाव में उनका कई बार प्रशिक्षण हुआ, चुनाव में उनको मतदान से लेकर के मतगणना तक तमाम कार्यों में शामिल कराया गया। सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रही, इनकी जांच भी कराई गई। कोरोना संक्रमण की जांच में भी इनको किस तरह से गुजरना पड़ा भीड़ भाड़ के माहौल में। तो माननीय मंत्री जी ने कह दिया कि तीन है साहब, तीन के लिए हम कर रहे हैं। एक का नियुक्ति पत्र भी दे दिया। पता लगा कि उनके पति कोरोना की ड्यूटी किए ही नहीं है। अब भैया करेंगे क्या? बताया गया कि बड़े खास लोग हैं उनके। तो यह है माननीय मंत्री जी और जिनके छोटे भाई का, जो छोटे भाई हैं मनोविज्ञान विभाग के असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए सिद्धार्थ विश्वविद्यालय। यह माननीय मंत्री जी का गृह जनपद है सिद्धार्थनगर, और सिद्धार्थ के नाम से सिद्धार्थ विश्वविद्यालय बना और उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर इन्होंने विधिवत अपना कार्यभार ग्रहण कर लिया। अब सैया भय कोतवाल, अब डर काहे का। अब जब भाई मंत्री हो गया, बड़ा भाई मंत्री हो गया, वो अभी बेसिक शिक्षा का मिनिस्टर हो गया, तो फिर भैया इतना जुगाड़ तो लगा ही देगा। डेढ़ सौ लोगों ने आवेदन किया, एक ओबीसी का पद था और एक सामान्य जो गरीब आरक्षण के धारक हैं उनका था, जो सामान्य वर्ग में आर्थिक रूप से जो कमजोर हैं उनका पद था। तो उस कमजोर लोगों में, अच्छा एक एक बात बताएं आपसे, ये इन्हीं का हाल नहीं है, सब करते हैं, सब करते हैं। मैं नाम लूंगा, नाम लिया भी हूं कई बार। सतीश मिश्रा सबसे आगे हैं, सबसे आगे। जितने इनके साहब हुआ थे चंगो मंगो चंगो मंगो, सबको इन्होंने आयुक्त बना दिया, यहाँ वहाँ सब स्थापित कर दिया। मायावती जी के खासम खास थे, विधिवेत्ता थे, सुप्रीम कोर्ट से लेकर के हाई कोर्ट तक बहस करते थे। हम जाते थे राज्य सूचना आयोग में, इन लोगों को देखते थे, सब सब देखते थे, इनके सब जितने जूनियर थे सब आयुक्त बन गए। ऐसे ही आप गाजीपुर की बात करेंगे, चलिए आता हूं। पूर्ववर्ती गवर्नमेंट समाजवादी पार्टी के एक माननीय ने ट्रैक्टर ले लिया, गरीबों का ट्रैक्टर माननीय ने ले लिया। जो गरीबों को अनुदान वाला ट्रैक्टर मिलना चाहिए था वो माननीय ने ले लिया। उठाएगा कौन इसको? किसकी औकात थी जो आज सत्ता में है? या इनकी हिम्मत नहीं थी कि एक बार सांस ले सके, औकात नहीं थी। मैं सबका नाम लेकर के कह रहा हूं, नाम लेकर के अच्छी बात नहीं है। मनोज सिन्हा जी से लेकर के और जितने लोग हैं, जितने इनके विधायक हैं और सब हैं, सबका नाम लेकर के कह रहा हूं, किसी के छाती में दम नहीं था जो ये आवाज उठाए। सदन में हमने कहा, उपस्थित थे सारे माननीय, इनके बड़े बड़े माननीय कैबिनेट मंत्री और डीएम उपस्थित थे। मैंने कहा वापस करो, या जो गरीबों के अनुदान वाला ट्रैक्टर है, किसने अधिकार दिया आप उस ट्रैक्टर को लेंगे? तो मचा हल्ला, सर्वाधिक इनके ही सदस्य थे। यह सवाल उठाया था brajbhushan dubey ने। brajbhushan dubey ने दमदारी से आवाज उठाया। सदन में लिखा तो नहीं गया होगा, लेकिन लिखा समाचार पत्र ने छापा।
हाथ जोड़ करके खड़े हो गए लोग। ट्रैक्टर वापस तो नहीं हुआ, लेकिन यह छोटी बात नहीं है। समाचार पत्रों ने घेर करके छापा। अधिकार था गरीबों का, हड़प लिया अनुदान वाला ट्रैक्टर। कैबिनेट मंत्री स्तर की बात बता रहा हूं साहब, कैबिनेट मंत्री स्तर के व्यक्ति के खिलाफ आवा, आप आवाज उठाएंगे, सदन में ललकारेंगे ऐसे जिला पंचायत सदस्य की हैसियत से। हम नहीं रहते तब भी आवाज उठाते, वह कोई मेरे लिए महत्वपूर्ण नहीं था कि सदन में हम हैं तभी हम आवाज उठाएंगे। आज भी उठा ही न रहे हैं। कह रहा हूं मंत्री से अभी भी माफी मांग लो, परिवार संयुक्त है, कुटुंब रजिस्टर में परिवार संयुक्त है, ऐसे भी परिवार संयुक्त है। तो आय का स्रोत का मूल्यांकन, और वह अभी उसको भी देख लिया जाए कि असिस्टेंट प्रोफेसर वह राजस्थान के वनस्थली विद्यापीठ में कब से कब तक रहे हैं। उनकी पत्नी भी बिहार में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। ऐसे में डीएम साहब स्पाइनल लेस हो गए हो क्या? रीढ़ की हड्डी खत्म हो गई है? ठीक से फिर से जांच करा दो। लेकिन डर के मारे sir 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 sir, क्यों डीएम साहब ऐसा करना ठीक रहेगा? Sir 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 sir, जैसा कि मैंने देखा है, सर सर करेंगे। सीएम साहब बगैर किसी भेदभाव के कर दीजिए, जांच करवा दीजिए। ऐसा ठीक नहीं है कि हमारे दल का अपराधी अपराधी कैसे कह दिया। हमारे दल का अपराधी अपराधी नहीं है, हमारे दल का तस्कर तस्कर नहीं है, हमारे दल का माफिया माफिया नहीं है, हमारे दल का अराजक अराजक नहीं है। और दूसरे दल का जो अपराधी है, आपके दल का जो है वह क्रांतिकारी नेता है, संघर्षशील नेता है, यह परिभाषा बना दिया है। आ, निंदा करता हूं, भर्त्सना करता हूं, और ऐसे लोगों को कान पकड़ करके बाहर निकाल निकाल देना चाहिए। इनकी कोई योग्यता नहीं है। दोस्तों मैं उसको भी दिखाऊंगा, जो शिक्षक मरे हैं, स्पॉट वेरिफिकेशन स्थल निरीक्षण उनके घर जाकर के दिखाऊंगा। तो दोस्तों विनम्रता के साथ हमारा नमस्कार स्वीकार करिए। और जहां मंत्री गरीब हो, जिस प्रदेश का मुख्यमंत्री योगी हो, और जिस देश का प्रधानमंत्री फकीर हो, उस देश का हाल ऐसा ही होगा। मैं सब बा, सारी बात खराब नहीं कहता, लेकिन जो खराब है उस पर तो आवाज उठाना पड़ेगा, नहीं तो यह देश देश की सेहत के लिए काफी दुखद होगा। सादर नमस्कार।